आईगी क्योंकि पांचमा बंगल है, साथ साथ में प्रेम संबंध प्रगाण सा जहां चल रही है, उसमें थोड़ा विवाद हो सकता है और उसके बाद संतान के बाद में अब आपकी संतान तो अच्छी होगी ही, लेकिन आपका संतान से किसी से विवाद हो जाएगा संतान को लेकर, इसका विशेश ध्यान रखना ही सकता है संतान को लेकर किसी से बिवाद हो जाए इसको समझ करके रहना है तो आपका जो पंचम इस्थान पर रासी का स्वामी है वो चल रहा है और आपकी रासी पर क्या चल रहा है आपकी रासी पर के तू बैठे हुए हैं के तू प्रसिद्धी का रख रहे हैं अचानक काम जो होते हैं वो बिष्चेग्रासी वालों को होने वाले हैं और अभी तक बिष्चेग्रासी बहुत ही कष्ट में चल रही थी अब बिष्चेग्रासी वालों के लिए बहुत सुखत समाचार है और सुबसमय है इसे विष्चिक राशी वाले दिन दूने राच चोगने बढ़ेंगे, सारे ग्रह बादा दूर होने क्यों कि सनी आपका तीसरा आ चुका है, अब सनी से कोई बाधा ने रही, तीसरा सनी है, तीसरा सनी क्या है? आपके जो पढ़े हैं, उसका तो प्योग होग यहीं लक्ष को रखकर के दूसरे लक्ष में आपका ज्यान ध्यान है उसी में आपको सफंता मिलने बादी है और पढ़ाई दिखाई में कुछ कमजोरी आ जाएगी बाधा आ सकती है प्रतियोगता में बाधा आ सकती है इसलिए आपके जो हैसो सनी देओ जो हैसो ठीक नहीं है तिसरे इस्थान पर है और यही सनी भाग को देख रहे हैं तो भाग में भी चोठ पहुचा रहे हैं लेकर तीसरे इस्थान पर जहां बैटके वहां कूट्टी करते हैं च्छोटे भाई-बेनों का रखरकाओ रेह्सयान उनके बेस भूसा उनका आवास उनका भोजन भजन पस्टे सभ चरह और सनी जब तीसरे होते हैं तो छोटे भाई को स्वास्त गड़वर पैदा करते हैं, तो यह और सकता है, भाग में छोट पहुँचा रहे हैं, धार में ग्यात्राओं केंजल करा रहे हैं, कारियों में बिनास कर रहे हैं और साथ साथ में आपके जो अपव्य कराने वाले भी हैं जब आपके जो तीसरे चल रहे हैं सनी तो अपव्य यानि हानी नुक्सान पहुँचा रहे हैं गुरू क्या कर रहे हैं गुरू भी आपके जो हैसो मकर्रासी पे हैं तो वो भी तीसरे हैं तीसरे गुरु आपके पत्नी का भरपूर सहयोग मिर रहा है, उनकी सलाय आप मानते नहीं, उनकी सलाय से काम करेंगे, तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके गुरुदेव आपके इस्थान से आपकी रासी से तीसरे हैं, इसलिए आप अच्छा फ़क देने वाले हैं, ल और यही गुरु देव आपकी तुना रासी से, तुना विश्चिक, धन्व, मकर, कुंब, मीन, मेग, भ्रैको, मिथुन, कर्क, तो आपके गुरुदेव भी अच्छा फ़क देने वाले हैं, और राहु देव क्या कर रहे हैं आपकी तुना रासी पे, तुना रासी व्रिसम आपके पत्नी का स्वास समाल के चलना है, क्योंकि अचानक कोई दुरगट्टा हो जाए, वो खास करके नाग का भय रहेगा पत्नी को, आपकी पत्नी को सर्प का भय रहेगा यह सकता है, कोई सपने में नाग दिखेंगे, ये भी एक चमतकार चीज बता रहा हूं, तो आपकी पत्नी को सपने में नाग दिखेंगे, लेकिन चिंता करने की जरूत नहीं है, कोई दुक्सान दें नहीं रहेंगे, साथ मैं आपको स्वेम को भी थोड़ा सा अजीव सा जरसो संस्क्रण होंगे, बड़े भाई बहनों को भी कष्ट देओगा, छोटे भाई बहनों को भी ब्रिष्टिक रासी पर ही सूरी चल रहे हैं, तो ब्रिष्टिक रासी पर सूरी चलने से अपनी रासी पहें तो पत्नी स्थान को देख रहे हैं, तो पत्नी स्थान को बिगाड रहे हैं, स्वास्त बिगाड रहे हैं, और आपके सुभाव को बिगाड रहे हैं, मन मुटा हो ब्यापाद में बिर्दी कराएंगे, अनेक सुतों से लाब दिलाएंगे, नए ने ब्यापाद स्री गणेश करने वाले हैं, वो बड़ से भविस्त में दावानमित करेंगे, केतु आपकी लगन में वैठे हुए हैं, आपकी रासी पर वैठे हैं, सिर पर छोड़ चपेट का निसान बना हुआ है आपके, उनकी एक प्रिसिदी हो जाएगी हैं, इस प्रकार से, और बचनाओ भी रखना हैं, क्योंकि अचानक दुन घटना आ सकती हैं, क्योंकि आपके केतु आपके लगन में वैठे हैं, और पत्नी से भी मनमुटाओ करा सकते हैं, केतु क्योंकि सब् इस प्रकार से, और सूर्री हो, और सूर्र देो, और मंगम देो, कहां मैंने भगता है, अब चंद्र देव की स्थिति क्या रहेगी ब्रिष्चिक रासी बादों को, चंद्रदेव आपकी रासी ब्रिश्चिक से ब्रिश्चिक धन्मकर कुंग यानि चतुर्स चंद्रमा है तारिक 223 को चतुर्थे कलहागमा वित्रों से विवाद हो सकता है 223 तारिक को माता का स्वास्त गड़वर हो या सुभावगडवर हो आपके बाहन में कुछ परिशानी आ सकती है कुछ न कुछ ये चोथा अस्थान है वो ठीक सुख में बादा सुख से बेचेन बैठेंगे सुख नहीं में पाएगा बेचेन ज्यादा रहेंगे तो 224 और 25 तारिक को पंच में ज्यान ब्रद्धिच्च है यानि जो पढ़ाई दिखाई करने वारे स्टूडेंट है उनको ज्यान की ब्रद्धी होगी और अनेक प्रकार से मंदल में उनका समय भीतेगा और पढ़ाई में भी मन रगएगा और प्रेम सम्मंद भी आपके प कुछ ब्याधी आ सकती है आपके कारियों में व्योधान आ जाएगा बाधा आ जाए और कोई सत्तू बाधा हो रोग की बाधा हो सर्दी जुकाम हो जा सर्दी होना सुनिच्चत है इसका विध्यान रखना है और 27 और 28 तारिक को सब्त में राज सम्मानम आपका इष्टमित् आपका मान बढ़ाएंगे जहां भी जाएंगे मान बढ़ेगा आपके घर मेहमान आएंगे और जाद तरफ आपका मान परतिष्टा बढ़ेगे और देनीक आई की गत्य बी अच्छी रहेगी इस प्रकार से बिष्टी गरासी वालों को मंगर मैं समय मीचेगा इनहीं मंगर काम बनाव थेजा, हर्यो है हमारे पास, आएए संपर कीचे, जोतिष्य ग्यानी, विशार शर्माजी से, अधिच्छानकारी ली विजिट करें हमारा यूट्यूब चैनल जोतिष्य ग्यानी और संपर करें, हमारा कॉंटेक्ट नमबर है 7828913529, ज़न्यवारे